फ्रेंड्स, Coded Inequality के बेसिक को हम समझ चुके हैं, इसके पीछे के कॉन्सेप्ट को हम जान चुके हैं और जैसा कि मैंने डिस्कस किया काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इजीली आप फाइव मार्क्स ला सकते हैं टू मिनट्स के अंदर और इससे भी कम समय में। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा Coded Inequality का प्रीवियस वीडियो हम बना चुके हैं जिसे आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है समीर गहलोत और TheTubeguru में आप सभी का स्वागत है। Part 2 में हम डायरेक्ट इनइक्वालिटी से जुड़े हुए क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो आपके प्रीवियस एग्जाम्स में आए हुए हैं और इम्पोर्टेंट भी हैं क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस आपको आने वाले एग्जाम्स में देखने को मिल सकते हैं। तो उन प्रॉब्लम्स को हम सोल्व करेंगे इजी तरीके से। स्टार्ट करते हैं Part 2 डायरेक्ट inequalities. तो फ्रेंड्स, Coded Inequality से जुड़े हुए क्वेश्चंस हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। फर्स्ट जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो क्या दिया हुआ है, वन से लेकर फाइव तक जो क्वेश्चंस हैं, जो स्टेटमेंट्स हैं, उनके लिए हम इन आंसर्स को फॉलो करेंगे। क्वेश्चन दिया हुआ है, in this questions relationship between different element is shown in the statements, these statements are followed by two conclusion. तो कुछ रिलेशनशिप्स, कुछ सिंबल हमें दिए जाएंगे स्टेटमेंट्स में और उन स्टेटमेंट्स के बाद में टू कंक्लूजन हमें दिए जाएंगे उनसे जुड़े हुए। तो हमें ये फाइंड करना है कि उन दोनों में से कौन सा सही है, दोनों सही है या फिर नहीं है। अगर फर्स्ट कंक्लूजन सही होता है तो हमें मार्क वन मार्क करना है, ठीक है, और अगर कंक्लूजन सेकंड सही होता है तो हमें टू मार्क करना है आंसर के तौर पर। अगर दोनों में से ही या तो फर्स्ट हुआ या फिर सेकंड हुआ तो हमें थर्ड मार्क करना है, और दोनों ही अगर सही नहीं हुए तो हमें फोर ऑप्शन मार्क करना है, और अगर दोनों ही कंक्लूजन सही हो गई तो हमें फिफ्थ मार्क करना है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको इनइक्वलिटी में देखने को मिलते हैं। ये भी कॉर्पोरेशन बैंक पीओ एग्जाम में आया हुआ है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए फर्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट क्या दी गई है, P greater than equal to Q, Q equal to R, R greater than S, S greater than T। तो ये स्टेटमेंट हमें दी गई है और कंक्लूजन क्या दिए गए हैं, फर्स्ट कंक्लूजन है P greater than equal to T, second conclusion है T smaller than Q। तो इसको सोल्व करने का, ये पता लगाने का कि कौन सा कंक्लूजन सही है कौन सा गलत है, जो हमारा मेथड रहेगा वो वही रहेगा जो हमने Part 1 में डिस्कस किया, ठीक है। तो अगर आपने ये मिस कर दिया है तो आप यहाँ पर क्लिक करके उसे देख सकते हैं। तो वहाँ पर हमने क्या किया था, देखिए फर्स्ट जो कंक्लूजन है उसमें क्या दिया हुआ है, P ग्रेटर देन और इक्वल टू T। तो हमें किस तरफ से किस तरफ चलना है, P से T की तरफ चलना है, क्योंकि ओपन जो नोड है वो किसकी तरफ है, P की तरफ है। तो हमें P से T की तरफ चलना है और ये देखना है कि हम पहुंच पाते हैं या फिर नहीं। तो P से T तक जाने के लिए हमें Q, R और S तक से निकलना होगा, ठीक है। तो P से हम Q तक जा सकते हैं। देखिए इधर ओपन मुँह है तो हम निकल सकते हैं, भाई गेट ओपन है तो हम दूसरी तरफ जा सकते हैं। अब Q से R तक जाना है तो Q और R के बीच में इक्वल साइन है, डेट मीन्स हम दोनों तरफ जा सकते हैं, तो हम Q से R की तरफ भी जा सकते हैं, ठीक है। अब R से हमें S तक जाना है तो ओपन नोड है R की तरफ, तो इजीली हम दूसरी तरफ जा सकते हैं।
एस तक पहुंच गए। अब एस से हमें टी तक जाना है, तो देखिए इजीली हम जा सकते हैं, ओपन नोड है तो टी तक भी जा सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं पी से टी तक हम पहुंच गए हैं, तो ये कंक्लूजन सही होगा। लेकिन मैंने आपको वहां भी बताया था कि इक्वल साइन साथ में है, इस वजह से थोड़ा सा हमें कुछ और भी देखना होगा। अगर यहाँ पर ये होता पी ग्रेटर देन टी तो हम डायरेक्ट इसको सही मान लेते, कंक्लूजन को सही मान लेते, लेकिन इक्वल साइन भी साथ में आया हुआ है, इस वजह से हमें क्वेश्चन में देखना पड़ेगा कि अगर जो P और T के बीच में जितने भी सिंबल्स हैं उनमें इक्वल साइन है कि नहीं। तो फर्स्ट टू सिंबल्स में तो इक्वल साइन है, लेकिन बाद वाले सिंबल्स में इक्वल साइन नहीं है। डेट मीन्स हम ये कहेंगे कि ये जो कंक्लूजन होगा वो गलत होगा। नेक्स्ट कंक्लूजन क्या है, देखिए T स्मॉलर देन Q। तो इसको पता लगाने के लिए कि ये सही है या फिर गलत है, हम कहाँ से शुरुआत करें। अगर हम T से Q की तरफ बढ़ेंगे तो हम गलत आंसर फाइंड आउट करेंगे। क्यों? क्योंकि मैंने आपको पहले डिस्कस किया हुआ है कि कंक्लूजन में जिधर ओपन नोड होगी सिंबल की, उस साइड से हमें दूसरी वैल्यू की तरफ चलना पड़ेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर Q से T की तरफ चलेंगे। अब देखिए Q से T की तरफ हमें बढ़ना है तो Q R S T इस तरह से बढ़ना होगा। तो Q से R हम पहुंच सकते हैं क्योंकि इक्वल साइन है, दोनों तरफ जा सकते हैं। R से S तक जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, इधर ओपन नोड है तो हम R से S तक जा सकते हैं। S से T तक जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं क्योंकि यहाँ पर भी ओपन नोड है और हम T तक इजीली जा सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो कंक्लूजन होगा ये बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं क्या दिया हुआ है। देखिए L स्मॉलर देन और equal to M, M smaller than N, N greater than O, O greater than P, ठीक है। ये स्टेटमेंट हमें दी गई है। कंक्लूजन इससे जुड़े हुए क्या दिए गए हैं, फर्स्ट है O स्मॉलर देन M और सेकंड है P स्मॉलर देन और इक्वल टू N। तो फाइंड आउट करते हैं कौन सा कंक्लूजन ठीक है और कौन सा गलत है, ठीक है। तो फर्स्ट जो कंक्लूजन है वो दिया हुआ है O स्मॉलर देन M। तो हमें किस तरफ से किस तरफ बढ़ना है, M से O की तरफ बढ़ना है क्योंकि ओपन नोड किस तरफ है, M की तरफ है। तो M से O तक हमें जाना है, उसके बीच में N है तो N से होते हुए हमें O तक जाना है। तो M से अगर हम N की तरफ चलेंगे तो देखिए यहाँ पर क्या है, क्लोज नोड है, इधर जा सकते हैं, नहीं जा सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्लोज नोड है, इस वजह से हम कह सकते हैं जो कंक्लूजन होगा फर्स्ट वो गलत होगा। नेक्स्ट कंक्लूजन क्या है, देखिए P smaller than O equal to N। तो ये फाइंड करना है हमें कि ये सही है या फिर गलत है। तो इसके लिए हम N से P की तरफ चलेंगे, क्यों? क्योंकि ओपन हेड N की तरफ है, ठीक है। तो N से P की तरफ जाने के लिए हमें O से होते हुए गुजरना होगा, ठीक है। तो पहले N से O की तरफ चलते हैं। तो देखिए यहाँ पर ओपन हेड है तो डेट मीन्स हम दूसरी तरफ जा सकते हैं। भाई हमने वहाँ पर जो कॉन्सेप्ट समझा था, वहाँ पर हमने जो बेसिक कॉन्सेप्ट समझा था, वहाँ पर हमने इस सिंबल को किस तरह से माना था, एक दूर की तरह माना था, ठीक है। तो हम जो ओपन साइड है उससे दूसरी तरफ जा सकते थे, लेकिन दूसरी तरफ से हम इस साइड नहीं आ सकते थे। तो हम एन से ओ की तरफ जा सकते हैं। अब ओ से हमें पी की तरफ जाना है तो इजीली जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड ओ की तरफ है, तो हम दूसरी तरफ जा सकते हैं। तो एन से पी की तरफ हम जा सकते हैं, तो एक तरह से यह सही होगा। बट इसके साथ में क्या है, इक्वल का साइन है। इक्वल का साइन होने की वजह से एक और चीज़ हमें चेक करनी पड़ेगी कि एन और पी के बीच में जो जितने भी सिंबल हैं उनमें इक्वल साइन है कि नहीं। तो यहाँ पर इक्वल साइन नहीं है, डेट मीन्स ये जो कंक्लूजन होगा गलत होगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट की तरफ बढ़ते हैं। क्या दिया हुआ है देखिए, ए ग्रेटर देन बी, कोमा लगा हुआ है, ये दूसरी इक्वेशन है। B greater than equal to C, C equal to D, D smaller than E. तो ये हमें स्टेटमेंट दी गई है, ठीक है। कंक्लूजन इससे जुड़े हुए दिए गए हैं। First C smaller than A और सेकंड है डी स्मॉलर देन और इक्वल टू बी। देखिए ये दो स्टेटमेंट्स हैं, ए ग्रेटर देन बी अलग स्टेटमेंट है और B greater than equal to C equal to D smaller than E ये अलग स्टेटमेंट है। तो इनको एक स्टेटमेंट बनाने के लिए हम यहाँ पर इक्वल लगा सकते हैं, भाई बी इक्वल टू बी तो होगा ना, ठीक है। अब हमें कंक्लूजन फर्स्ट को देखना है ये सही है या फिर गलत। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ए से सी की तरफ चलेंगे क्योंकि ओपन हेड किसकी तरफ है, ए की तरफ है। तो ए से हमें सी की तरफ जाना है तो बी से होते हुए जाना पड़ेगा। तो देखिए ए से हम बी तक जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं क्योंकि ओपन नोड है। बी के बाद में हमें सी पर जाना है, तो देखिए इधर भी ओपन नोड है तो हम सी तक इजीली जा सकते हैं। तो जो ये कंक्लूजन होगा हमारा फर्स्ट कंक्लूजन वो बिल्कुल सही होगा। अब देखिए सेकंड कंक्लूजन क्या है, डी स्मॉलर देन और इक्वल टू बी। हमें ये फाइंड करना है कि ये सही है या फिर गलत, ठीक है। तो हम बी से डी की तरफ चलेंगे क्योंकि ओपन हेड किसकी तरफ है, बी की तरफ है, तो बी से हमें डी की तरफ जाना है। तो बी यहाँ पर है और डी यहाँ पर है, तो सी से हमें डी तक पहुँचना है। तो बी से सी तक हम जा सकते हैं, जैसा हमने जस्ट प्रीवियस कंक्लूजन में देखा, बी से हम सी तक इजीली जा सकते हैं और इक्वल मार्क यहाँ पर है, ठीक है। और सी से हम डी तक जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं क्योंकि इक्वल मार्क है तो दोनों साइड हम यहाँ पर जा सकते हैं। तो बी से डी तक हम इजीली जा सकते हैं। अब देखना है ये कि इक्वल मार्क यहाँ पर लगा हुआ है तो हमें चेक करना पड़ेगा कि बी से डी तक के हर एक सिंबल में इक्वल मार्क है कि नहीं। तो बी से सी के बीच में इक्वल मार्क है और सी से डी के बीच में भी इक्वल मार्क है। डेट मीन्स ये जो कंक्लूजन होगा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट की तरफ बढ़ते हैं। क्या दिया हुआ है देखिए, fourth statement, H greater than J equal to K। अब ये एक स्टेटमेंट है। सेकंड स्टेटमेंट क्या दिया हुआ है, K greater than equal to L, ठीक है। अब ये भी क्लोज हो गया। और नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है, L ग्रेटर देन T, और उसके बाद वाला जो स्टेटमेंट है वो है टी स्मॉलर देन वी, ठीक है। तो चार स्टेटमेंट्स हैं हमारे यहाँ पर और कंक्लूजन दिए गए हैं, इन चारों को मिलाकर कुछ कंक्लूजन बनाए गए हैं। फर्स्ट है के ग्रेटर देन टी, ठीक है, और सेकंड है एल स्मॉलर देन और इक्वल टू एच। तो हमें फाइंड करना है इन दोनों में से सही कौन सा है।
तो सबसे पहले तो इन स्टेटमेंट्स को एक बना लेते हैं। भाई के इक्वल टू के हो जाएगा, भाई के तो एक ही वैल्यू है, ठीक है। एल इक्वल टू एल हो जाएगा और टी इक्वल टू टी हो जाएगा, तो ये पूरी एक स्टेटमेंट हो जाएगी, ठीक है। तो फर्स्ट कंक्लूजन हम देखते हैं ये सही है या फिर गलत। तो के से हमें टी की तरफ जाना होगा क्योंकि ओपन हेड के की तरफ है, तो के से हमें टी तक पहुंचना है तो उसके लिए हमें एल से होते हुए जाना होगा। तो के अब क्या साइन है ये, ग्रेटर देन और equal to, that means open node K की तरफ है, तो हम एल की तरफ इजीली जा सकते हैं, यहाँ से एंटर कर सकते हैं और एल की तरफ जा सकते हैं। एल और टी के बीच में ग्रेटर देन का साइन है, दैट मीन्स हम यहाँ से भी टी की तरफ जा सकते हैं क्योंकि ओपन नोड एल की तरफ है, तो हम के से टी की तरफ इजीली जा सकते हैं। दैट मीन्स ये जो कंक्लूजन होगा बिल्कुल सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट कंक्लूजन देखिए क्या दिया हुआ है, एल स्मॉलर देन और इक्वल टू एच। तो हमें फाइंड आउट करना है ये सही है या फिर गलत। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, एच से एल की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि ओपन हेड एच की तरफ है, तो एच यहाँ पर है और एल यहाँ पर, ठीक है। तो उससे उसके बीच में जे और के है, तो इन दोनों से हमें गुजरना होगा एल तक पहुंचने के लिए एच से। तो एच से हम जे तक जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, ओपन हेड एच की तरफ है, इस वजह से हम दूसरी तरफ जा सकते हैं। जे इक्वल टू के है, तो यहाँ पर भी हम आगे बढ़ सकते हैं क्योंकि इक्वल होने पर हम दोनों तरफ ही मूव कर सकते हैं। के से हमें एल तक जाना है, तो यहाँ पर क्या है साइन, ठीक है, ओपन नोड, ओपन जो हेड है वो के की तरफ है, तो हम इजीली दूसरी तरफ जा सकते हैं, तो हम एल तक इजीली पहुंच गए हैं। अब देखिए यहाँ पर इक्वल साइन दिया गया है, तो हमें एक और बात चेक करनी पड़ेगी कि सब जगह यहाँ पर एच और एल के बीच में जितने भी सिंबल हैं उनके साथ में इक्वल मार्क है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ फर्स्ट जो सिंबल है उसमें इक्वल मार्क नहीं है, दैट मीन्स ये जो कंक्लूजन होगा वो गलत होगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है देखिए, A smaller than equal to B equal to C, D greater than C equal to E, ठीक है। दो स्टेटमेंट है हमारे पास में, कंक्लूजन इनसे जुड़ा हुआ दिया गया है, E greater than equal to A और सेकंड दिया गया है ए स्मॉलर देन डी। अब देखिए यहाँ पर टू स्टेटमेंट्स है, लेकिन यहाँ पर बीच में हम इक्वल साइन नहीं लगा सकते क्योंकि दोनों वैल्यूज डिफरेंट है, तो थोड़ा सा एज्यूम करके चलना पड़ेगा आपको। फर्स्ट कंक्लूजन क्या दिया हुआ है, E greater than equal to A, तो हमें फाइंड करना है ये सही है या फिर गलत। इसके लिए हम ई से ए की तरफ बढ़ेंगे, क्यों? क्योंकि ओपन हेड किसकी तरफ है, ई की तरफ है, तो ई से हमें ए की तरफ आना है, तो ई इक्वल टू सी, ठीक है। दोनों तरफ जा सकते हैं हम, ई से सी की तरफ जा सकते हैं क्योंकि इक्वल साइन है, ठीक है। अब सी तक हम पहुंच चुके हैं, यहाँ पर हम पहुंच चुके, तो हमें बी पर जाना है, तो बी पर भी हम इजीली पहुंच सकते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि इक्वल साइन है, दोनों तरफ हम जा सकते हैं, इधर से भी एंट्री कर सकते हैं, इधर से भी एंट्री कर सकते हैं। तो सी से हमें बी की तरफ आना था, तो हम बी तक पहुंच चुके हैं। अब हमें बी से ए की तरफ आना है, तो ओपन हेड बी की तरफ है, तो इजीली हम दूसरी तरफ जा सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ए से हम इजीली ए की तरफ आ चुके हैं। अब हमें ये देखना है, देखिए साइन दिया हुआ है, इक्वल का साइन भी साथ में दिया हुआ है, तो हमें ये चेक करना है ई और ए के बीच में जितनी भी वैल्यूज आई और जितने भी सिंबल आए उनमें इक्वल साइन है कि नहीं। तो ई से सी के बीच में इक्वल साइन था, सी से बी के भी सी से बी के बीच में भी इक्वल साइन है और बी से ए के बीच में भी इक्वल साइन है। दैट मीन्स ये जो कंक्लूजन होगा बिल्कुल सही होगा। अब देखिए नेक्स्ट कंक्लूजन क्या है, ए स्मॉलर देन डी। तो चेक करते हैं ये सही है या फिर गलत। तो इसके लिए हम डी से ए की तरफ चलेंगे क्योंकि ओपन हेड डी की तरफ है। तो डी से हमें ए की तरफ आना है और सी से होते हुए आना है, सी और बी बीच में आएंगे, ठीक है। तो इस वाली जो इक्वेशन है, ये जो स्टेटमेंट है, इसमें सी दिया हुआ है और दूसरी तरफ जो स्टेटमेंट है उसमें भी सी दिया हुआ है। तो हमारे लिए कॉमन क्या है, सी। तो हम पहले सी की तरफ बढ़ेंगे और फिर सी से ए की तरफ चलेंगे, ठीक है। तो डी से हम सी की तरफ जा सकते हैं, देखिए ओपन हेड डी की तरफ है तो इजीली हम दूसरी तरफ जा सकते हैं। अब देखिए सी पर हम पहुंच गए, तो हमने पहले भी देखा कि सी से ए तक हम इजीली निकल सकते हैं। फर्स्ट जो कंक्लूजन देखा उसमें हमने डिस्कस किया था कि सी से हम ए तक इजीली आ सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ए डी से लेके ए तक हम इजीली पहुंच सकते हैं। तो ये जो कंक्लूजन होगा ये भी बिल्कुल सही होगा। तो जैसा कि हमने इंस्ट्रक्शन में देखा था कि अगर फर्स्ट कंक्लूजन सही होगा तो आप वन मार्क करेंगे, सेकंड कंक्लूजन सही होगा तो आप टू मार्क करेंगे। दोनों में से कोई भी सही हुआ, या तो फर्स्ट या फिर सेकंड, तब आप थ्री मार्क करेंगे आंसर में, और फोर मार्क करेंगे तब दोनों ही गलत होंगे, और फिफ्थ मार्क करेंगे जब दोनों ही राइट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या मार्क करेंगे, यहाँ पर फर्स्ट कंक्लूजन ठीक है हमारा, तो यहाँ पर हम वन को मार्क करेंगे। यहाँ पर हम किसको मार्क करेंगे, फिफ्थ को मार्क करेंगे। क्यों? क्योंकि हमारे जो दोनों कंक्लूजन है वो दोनों ही सही हैं। इसी तरह से हम प्रीवियस जो स्टेटमेंट्स हैं उनमें भी इजीली मार्क कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप इजीली टू मिनट के अंदर में आप इजीली फाइव मार्क्स पा सकते हैं। और फ्रेंड्स आपको कोई भी डाउट है तो एफबी पर हमारा ग्रुप बना हुआ है thetubeguru नाम से, आप वहां पर अपना डाउट लिखिए जिसका सोल्यूशन 24 आवर्स के अंदर में आपको मिल जाएगा। फ्रेंड्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आ रहा है, आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। तो फ्रेंड्स Coded Inequality से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सिक्स से टेन तक जो स्टेटमेंट्स होंगे, जो कंक्लूजन होंगे, उनके लिए हमें ये इंस्ट्रक्शन फॉलो करना है। क्या क्वेश्चन दिया हुआ है, in the questions relationship between different elements is shown in the statements, the statements are followed by two conclusions. तो उसी तरह का क्वेश्चन है, स्टेटमेंट दी जाएगी, टू कंक्लूजन्स उससे जुड़े हुए दिए जाएंगे, हमें ये देखना है कौन सा सही है कौन सा गलत है। अगर फर्स्ट सही हुआ कंक्लूजन तो हमें वन मार्क करना है, ठीक है। सेकंड कंक्लूजन ठीक हुआ तो सेकंड मार्क करना है, कंक्लूजन फर्स्ट या फिर सेकंड हुआ, दोनों में से ही कोई सा भी हुआ तो थर्ड माइन थर्ड मार्क करना है। भाई दोनों ही पॉसिबिलिटी हो, या तो फर्स्ट सही हो या फिर सेकंड सही हो, तब हमें थर्ड मार्क करना है। फोर्थ मार्क करना है जब दोनों ही कंक्लूजन गलत होंगे। फिफ्थ मार्क करना है एज आंसर जब दोनों ही कंक्लूजन सही होंगे। तो I B P S R R B officer scale में आया हुआ क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हो सकता है आपको एग्जाम में आगे भी देखने को मिले। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सिक्स स्टेटमेंट क्या है। P smaller than L, L smaller than equal to A, A greater than M, M equal to K, K greater than equal to E. तो स्टेटमेंट ये है और इससे जुड़े हुए कंक्लूजन क्या है। फर्स्ट कंक्लूजन है K smaller than equal to L और सेकंड कंक्लूजन है P smaller than E। तो देखते हैं जो फर्स्ट कंक्लूजन है K smaller than equal to L, ये सही है या फिर गलत। तो इसके लिए हमें L से K की तरफ जाना होगा क्योंकि ओपन एड L की तरफ है। तो L से K की तरफ जाने के लिए हमें A और M से गुजरना होगा। तो पहले हम L से A की तरफ जाते हैं, ठीक है। तो L से A की तरफ जाने के लिए हमें इस सिंबल से निकलना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर नोड क्लोज है, ठीक है, क्लोज नोड है यहाँ पर, इस वजह से हम L से A की तरफ नहीं जा सकते। इस वजह से ये जो कंक्लूजन होगा वो भी गलत होगा। अब सेकंड कंक्लूजन देखते हैं क्या दिया हुआ है, P smaller than E। तो हमें ये चेक करना पड़ेगा सही है या फिर गलत। इसके लिए हम E से P की तरफ चलेंगे, क्यों? क्योंकि ओपन हेड E की तरफ है, ठीक है। तो E से हमें P की तरफ आना है, तो इसके लिए हमें K M A L से होते हुए निकलना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम E से K की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर नोड क्लोज है, डेट मीन्स हम दूसरी तरफ नहीं जा सकते। तो हम ये कह सकते हैं कि हम E से P तक नहीं पहुंच सकते, डेट मीन्स ये जो कंक्लूजन होगा वो गलत होगा। तो देखिए हमने कितने से टाइम में ये फाइंड आउट कर लिया कि दोनों कंक्लूजन, कंक्लूजन गलत है। तो हमारा जो ऑप्शन होगा राइट ऑप्शन वो क्या होगा, ऑप्शन 4। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिए क्या है, P greater than R equals to A, A smaller than Y, ठीक है, ये एक स्टेटमेंट हो गया। सेकेंड स्टेटमेंट क्या है, D smaller than A। तो ये दो स्टेटमेंट है, इनसे जुड़े हुए कंक्लूजन है 7 और 8। तो कंक्लूजन 7 में क्या दिया हुआ है, फर्स्ट जो है वो क्या है, P greater than D और सेकंड है D smaller than Y, ठीक है। और 8 जो कंक्लूजन है उसमें क्या दिया हुआ है, first P smaller than Y और सेकंड जो कंक्लूजन है उसमें दिया हुआ है R greater than D। तो पहले 7 का फर्स्ट कंक्लूजन चेक करते हैं ये सही है या फिर नहीं। तो P greater than D, तो इसको चेक करने के लिए हम P से D की तरफ चलेंगे, क्यों? क्योंकि ओपन हेड किसकी तरफ है, P की तरफ। तो P से D तक हमें जाना है और यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट में सिर्फ A कॉमन है, दैट मीन्स हम A से होते हुए D की तरफ जाएंगे। तो P से हम R पर जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड P की तरफ है, ठीक है। R से A पर भी जा सकते हैं क्योंकि बीच में इक्वल मार्क है और इक्वल मार्क से हम दोनों तरफ ही एंट्री ले सकते हैं, तो हम R से A की तरफ भी जा सकते हैं। अब A से हमें D तक पहुंचना है, ठीक है, क्योंकि हमें P से D तक पहुंचना था, तो A से हमें D तक पहुंचना है, तो A से D तक जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड A की तरफ है और हमें D तक पहुंचना है। तो हम ये कह सकते हैं P से हम D तक इजीली पहुंच सकते हैं। डेट मीन्स ये जो कंक्लूजन होगा वो बिल्कुल सही होगा। अब 7 का सेकंड कंक्लूजन देखिए क्या दिया हुआ है, D smaller than Y, ठीक है। तो ये हमें फाइंड आउट करना है सही है या फिर गलत। इसके लिए हम Y से D की तरफ चलेंगे, ठीक है, क्यों? क्योंकि ओपन हेड Y की तरफ है। तो Y से हमें D तक पहुंचना है। D कहाँ पर है, यहाँ सेकंड स्टेटमेंट में, और कॉमन चीज क्या है, A। तो Y से A और A से D तक हम पहुंचेंगे, ठीक है। तो Y से A पर चलते हैं, क्या हम जा सकते हैं Y से A की तरफ? बिल्कुल जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड Y की तरफ है, तो दूसरी तरफ हम एंट्री ले सकते हैं। अब A पर हम आ चुके हैं तो A से D तक हम पहुंच सकते हैं, जैसा हमने प्रीवियस कंक्लूजन में डिस्कस किया, बिल्कुल हम A से D तक जा सकते हैं। तो ये जो सेकंड कंक्लूजन होगा सेवन्थ का, ये भी बिल्कुल राइट होगा।
तो सेवन के लिए कौन सा ऑप्शन हम मार्क करेंगे? ऑप्शन फाइव। भाई बोला गया था अगर दोनों ही ऑप्शन दोनों ही कंक्लूजन ठीक हुए तो हम फिफ्थ को मार्क करेंगे, ठीक है। तो सेवन के लिए हम फिफ्थ ऑप्शन को मार्क करेंगे। नेक्स्ट कंक्लूजन देखते हैं। देखिए एट्थ का कंक्लूजन फर्स्ट क्या दिया हुआ है, पी स्मॉलर देन वाई। तो हमें चेक करना है ये सही है या फिर नहीं है। तो किस तरह से चेक करेंगे हम, वाई से पी तक हमें जाना है, ठीक है, क्योंकि ओपन हेड वाई की तरफ है तो हम वाई से पी की तरफ जाएंगे। तो वाई कहाँ पर है, यहाँ पर है और हमें पी तक जाना है। तो देखिए क्या हम पी तक पहुँच सकते हैं? वाई से हम ए तक जा सकते हैं बिल्कुल, क्योंकि हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है वाई से हम ए तक इजीली जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड वाई की तरफ है, तो हम इजीली एंट्री कर सकते हैं और ए तक पहुंच सकते हैं। ए से हम आर तक भी जा सकते हैं क्योंकि इक्वल साइन है, डेट मीन्स हम दोनों तरफ एंट्री ले सकते हैं, दोनों तरफ जा आ सकते हैं। तो ए से हम आर तक पहुंच सकते हैं। आर से अब पी तक हम पहुंच सकते हैं? नहीं पहुंच सकते क्योंकि जो नोड है वो क्लोज नोड है, इस वजह से हम दूसरी साइड नहीं जा सकते। डेट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि हम वाई से पी तक नहीं पहुंच सकते। डेट मीन्स ये जो कंक्लूजन होगा वो गलत होगा। और देखिए सेकंड कंक्लूजन में क्या दिया हुआ है, आर ग्रेटर देन डी, तो इसको चेक करते हैं हम। तो इसके लिए हम आर से डी तक जाएंगे, ठीक है, क्यों? क्योंकि हेड ओपन किसकी तरफ है, आर की तरफ है, तो आर से डी तक हमें जाना है और ए से होते हुए जाएंगे क्योंकि दोनों ही स्टेटमेंट में ए कॉमन है। तो आर से ए तक हम जा सकते हैं, भाई इक्वल मार्क है तो दोनों तरफ हम इजीली जा सकते हैं, तो आर से ए तक हम जा सकते हैं। अब ए से हमें डी तक जाना है, तो पहले डिस्कस किया हुआ है हमने, ओपन नोड ए की तरफ है, ओपन जो हेड है वो ए की तरफ है, तो हम दूसरी तरफ इजीली जा सकते हैं, तो हम ए से डी तक जा सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि आर से डी तक हम इजीली जा सकते हैं, इस वजह से ये जो कंक्लूजन होगा वो बिल्कुल सही होगा। तो एट्थ के लिए हम कौन सा ऑप्शन राइट क्लिक करेंगे? ऑप्शन 2, क्योंकि हमसे कहा गया था कि जब सेकंड कंक्लूजन ठीक होगा तब हमें किसको मार्क करना है, सेकंड को मार्क करना है, तो हम सेकंड ऑप्शन को राइट क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट स्टेटमेंट की तरफ बढ़ते हैं, क्या दिया हुआ है देखिए, नाइन्थ और टेंथ कंक्लूजन है, उनके लिए स्टेटमेंट दिया गया है C greater than equal to R, R greater than A, A equal to S, S smaller than और इक्वल टू एच, ये एक स्टेटमेंट है। सेकंड स्टेटमेंट है R smaller than P, P smaller than Q. और कंक्लूजन क्या है हमारे पास में देखिए, नाइन्थ में first C greater than S, second P smaller than C, tenth में फर्स्ट एच स्मॉलर देन और इक्वल टू आर और सेकंड है क्यू स्मॉलर देन आर। तो चेक करते हैं नाइन्थ का फर्स्ट जो कंक्लूजन है वो सही है कि नहीं है। सी ग्रेटर देन एस, तो हमें सी से एस की तरफ जाना है, ओपन हेड सी की तरफ है, इस वजह से हम सी से एस की तरफ जाएंगे, ठीक है। तो सी से हमें एस तक पहुंचना है, देखते हैं हम पहुंच पाते हैं या नहीं। तो इसके लिए हमें आर और एस से गुजरना पड़ेगा। तो पहले हम सी से आर तक जाने की कोशिश करते हैं, तो ओपन हेड सी की तरफ है इसलिए हम दूसरी तरफ एंट्री ले सकते हैं, तो हम आर तक इजीली पहुंच सकते हैं।
आर से ए तक भी हम इजीली जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड आर की तरफ है, इस वजह से दूसरी तरफ हम एंट्री ले सकते हैं। ए और एस के बीच में इक्वल मार्क है, डेट मीन्स हम दोनों तरफ ही एंट्री ले सकते हैं, दोनों तरफ आ जा सकते हैं। डेट मीन्स हम ए से एस तक भी जा सकते हैं। इस वजह से हम ये कहेंगे कि सी से एस तक हम इजीली पहुंच सकते हैं। इस वजह से ये जो कंक्लूजन होगा वो राइट होगा। और देखिए नाइन्थ का सेकंड कंक्लूजन क्या दिया हुआ है, पी स्मॉलर देन सी। तो हमें किस तरह से फाइंड करेंगे इसे, सी से पी की तरफ जाएंगे, क्यों? क्योंकि ओपन हेड सी की तरफ है। अगर हम पी से सी की तरफ जाएंगे तो हमारा जो आंसर होगा वो गलत हो जाएगा क्योंकि इधर क्लोज नोड है। तो हमारा जो ओपन नोड, ओपन हेड है वो सी की तरफ है, तो हम सी से पी की तरफ जाएंगे। तो सी यहाँ पर है और सेकंड स्टेटमेंट में पी है, ठीक है। और इन दोनों में कॉमन क्या है, आर। तो हम आर से होते हुए पी तक पहुंचेंगे, ठीक है। तो हम पहले सी से आर तक जाते हैं। तो ये जो नोड बना हुआ है, ये जो सिंबल बना हुआ है, इससे हम ये कह सकते हैं कि हम सी से आर तक इजीली जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड सी की तरफ है, ठीक है। हम आर तक पहुंच चुके हैं, अब आर से हमें पी तक जाना है। तो देखिए क्या हम आर से पी तक जा सकते हैं? नहीं जा सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नोड क्लोज हो गया है, इस वजह से हम नहीं जा सकते। तो हम पी, सी से पी तक नहीं जा सकते, इस वजह से ये जो कंक्लूजन होगा ये भी गलत होगा। तो नाइन्थ के लिए हम कौन सा ऑप्शन मार्क करेंगे? ऑप्शन वन, कि भाई कंक्लूजन अगर फर्स्ट सही होता है तो हम कौन सा आंसर मार्क करेंगे? आंसर वन, ठीक है। अब टेंथ के फर्स्ट कंक्लूजन को देखते हैं क्या दिया हुआ है, एच स्मॉलर देन और इक्वल टू आर। तो इसे चेक करते हैं ये सही है या फिर गलत है। तो इसको चेक करने के लिए हम किससे किसकी तरफ चलेंगे, आर से एच की तरफ चलेंगे क्योंकि ओपन हेड आर की तरफ है। तो आर से हमें एच तक पहुंचना है, तो देखते हैं हम पहुंच पाते हैं या फिर नहीं। तो आर से ए तक हम जा सकते हैं। पहले हमने कंक्लूजन जो डिस्कस किए उनमें हमने डिस्कस किया था कि आर से हम ए तक इजीली जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड आर की तरफ है, ठीक है। ए से एस तक भी जा सकते हैं क्योंकि बीच में इक्वल मार्क है। अब एस से हम एस तक जा पाते हैं क्या नहीं? तो देखिए यहाँ पर नोड क्लोज है, एस की तरफ क्लोज नोड है, इस वजह से हम दूसरी तरफ नहीं जा सकते। डेट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि आर से एस तक हम नहीं पहुंच सकते। तो ये जो कंक्लूजन होगा वो कौन सा होगा, गलत होगा। अब टेंथ का सेकंड कंक्लूजन चेक करते हैं ये सही है या फिर गलत। तो क्या दिया हुआ है, क्यू स्मॉलर देन आर. तो चेक करने के लिए हम आर से क्यू की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि ओपन हेड आर की तरफ है। तो आर से क्यू तक जाने के लिए हमें पी से गुजरना होगा। तो पहले आर से हम पी तक जाने की कोशिश करते हैं। तो आर से क्या हम पी तक जा सकते हैं? नहीं जा सकते क्योंकि नोड क्लोज हो रहा है। डेट मीन्स ये जो कंक्लूजन होगा ये गलत होगा। और टेंथ के लिए हम कौन सा ऑप्शन मार्क करेंगे, ऑप्शन फोर। जब दोनों ही कंक्लूजन गलत होंगे तब हमें कौन सा ऑप्शन मार्क करना होता है, फोर।
आई होप फ्रेंड्स आपको ये जो मेथड है काफ़ी इजी लग रहा होगा और अब आप Coded Inequality के क्वेश्चंस को काफ़ी इजी तरीके से बहुत कम टाइम में सोल्व कर पाएंगे। फ्रेंड्स हमारे नए वीडियोस के अपडेट पाने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और WhatsApp पर भी आप नोटिफिकेशन पा सकते हैं। WhatsApp पर नोटिफिकेशन पाने के लिए आप क्या करें, nine four six two five six two five one six पर ज्वाइन में लिखकर सेंड कर दें। फ्रेंड्स हम आपको ये हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स अब Coded Inequality से हम नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। 11 से लेकर 16 तक जो स्टेटमेंट्स रहेंगी उनके लिए हम इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करेंगे। तो देखिए क्या दिया हुआ है, in this questions relationship between different elements has been shown in the statements. The statements are followed by two conclusions numbered first and second. Study the conclusions based on the given statements and decide which of the following conclusions is definitely true. तो ठीक है फ्रेंड्स, वैसा ही क्वेश्चन है, स्टेटमेंट्स हमें दिए जाएंगे, टू कंक्लूजन हमें दिए जाएंगे, फर्स्ट और सेकंड। तो हमें डिसाइड करना है कौन सा कंक्लूजन ठीक है। तो अगर कंक्लूजन या तो फर्स्ट या फिर सेकंड ट्रू हुआ तो हमें ऑप्शन वन को मार्क करना है, ठीक है। और कंक्लूजन फर्स्ट और सेकंड दोनों ही ट्रू हुए तो हमें सेकंड को मार्क करना है। अगर कंक्लूजन सेकंड ही ट्रू हुआ सिर्फ तो हमें थर्ड ऑप्शन को मार्क करना है। दोनों ही जो कंक्लूजन है अगर ट्रू नहीं हुए, फर्स्ट और सेकंड दोनों ही कंक्लूजन ट्रू नहीं हुए तो हमें फोर्थ ऑप्शन को मार्क करना है। और कंक्लूजन फर्स्ट ट्रू हुआ तो हमें फिफ्थ को मार्क करना है। तो इन इंस्ट्रक्शन को हमें फॉलो करना है आंसर को मार्क करने के लिए। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है हमारे पास में। इलेवन ट्वेल्थ जो क्वेश्चन है उनके लिए स्टेटमेंट हमारे पास ये है, क्या दिया हुआ है, M greater than equal to O, O greater than equal to L, L greater than equal to T, T equals to E, E greater than equal to D। और ऑप्शंस क्या दिए गए हैं देखिए, 11 का first D smaller than equal to O, second M greater than equal to E। Twelfth का जो फर्स्ट है कंक्लूजन वो क्या दिया हुआ है, टी स्मॉलर देन ओ और सेकंड दिया गया है टी इक्वल्स टू ओ। तो चेक करते हैं कंक्लूजन सही है या फिर गलत है। तो 11 का फर्स्ट जो कंक्लूजन है वो क्या है, T smaller than equal to O। तो ये चेक करना है हमें कि सही है या फिर गलत है। तो हम ओ से डी की तरफ चलेंगे, क्यों? क्योंकि ओपन हेड ओ की तरफ है। तो ओ से हमें डी तक पहुंचना है, तो देखते हैं हम वहां तक पहुंच पाते हैं या फिर नहीं। तो ओ से हम एल तक आ सकते हैं क्योंकि ओपन हेड ओ की तरफ है। एल से टी तक जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड एल की तरफ है, तो टी तक हम इजीली जा सकते हैं। टी से ई तक भी जा सकते हैं, बीच में इक्वल है, दोनों तरफ आ जा सकते हैं, दोनों तरफ की एंट्री हो सकती है। ई से डी तक भी हम पहुंच सकते हैं, क्यों? क्योंकि जो ओपन हेड है वो ई की तरफ है। तो ठीक है, तो हम ओ से डी तक इजीली पहुंच सकते हैं। अब देखिए इक्वल साइन है तो हमें ये भी चेक करना पड़ेगा कि ओ से डी तक के जितने भी सिंबल हैं बीच में उन सब में इक्वल है या फिर नहीं है, ठीक है। तो सब सिंबल में इक्वल साइन है, डेट मीन्स ये जो कंक्लूजन होगा वो बिल्कुल सही होगा।
नेक्स्ट कंक्लूजन चेक करते हैं क्या दिया हुआ है, m greater than equal to E। तो चेक करने के लिए हम m से ई की तरफ चलेंगे, ठीक है। तो m से ई तक हमें जाना है, उसके लिए O, L और T से हमें गुजरना पड़ेगा, ठीक है। तो M से O तक हम जा पाते हैं या नहीं, देखिए ओपन हेड M की तरफ है, डेट मीन्स हम दूसरी तरफ जा सकते हैं, इधर से एंट्री पा सकते हैं और दूसरी तरफ जा सकते हैं। तो O तक हम पहुंच गए, O से L तक जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, उसी तरह का साइन है। इस तरफ ओपन हेड है O की तरफ, तो दूसरी तरफ हम जा सकते हैं। L से T तक जा सकते हैं और T से E तक भी जा सकते हैं क्योंकि बीच में इक्वल साइन है। तो हम ये कह सकते हैं कि M से E तक हम इजीली पहुंच सकते हैं। अब चूंकि नीचे इक्वल साइन है तो इस वजह से हमें चेक करना पड़ेगा कि सभी जो सिंबल हैं M से E के बीच में सभी में इक्वल साइन है कि नहीं है। तो सभी सिंबल्स में इक्वल साइन है, देखिए यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है और यहाँ इक्वल साइन है, डेट मीन सभी में इक्वल साइन है। तो ये जो कंक्लूजन होगा ये सही होगा। तो बिना पेन चलाए आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं कि आपका जो कंक्लूजन है वो सही है या फिर गलत है। तो 11 के लिए जो ऑप्शन हम मार्क करेंगे वो कौन सा ऑप्शन मार्क करेंगे, ऑप्शन 2, क्योंकि दोनों ही कंक्लूजन सही है। अब ट्वेल्थ को डिस्कस करते हैं क्या दिया हुआ है। देखिए फर्स्ट में दिया गया है टी स्मॉलर देन ओ और सेकंड में दिया गया है टी इक्वल्स टू ओ। तो दोनों जगह पर सेम वैल्यूज हैं, तो ये कंडीशन बन सकती है आपकी आइदर और और की, ठीक है, या फिर दोनों ही ऑप्शंस गलत हो सकते हैं। तो दो कंडीशंस आपकी बन सकती है। भाई अगर एक सही हुआ तो दूसरा अपने आप गलत हो जाएगा क्योंकि जो वैल्यूज हैं वो दोनों जगह सेम है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, या तो आइदर और का जो ऑप्शन है वो क्लिक होगा या फिर दोनों ही गलत हो जाएंगे। तो हम चेक करते हैं, इसको चेक करने के लिए ओ से हम टी की तरफ बढ़ेंगे। तो ओ से टी की तरफ हम जा सकते हैं कि नहीं जा सकते, देखिए ओ से एल तक हम इजीली पहुंच सकते हैं क्योंकि ओपन हेड ओ की तरफ है। एल से टी तक हम इजीली पहुंच सकते हैं क्योंकि ओपन हेड एल की तरफ है। तो ओ से टी तक हम इजीली जा सकते हैं। अब मान लीजिए अगर मैं ये कहूँ कि ओ बड़ा है टी से तो इक्वल नहीं होगा। अगर हम इसको सही मानते हैं तो ये अपने आप गलत हो जाएगा, और अगर मैं टी इक्वल करूँ ओ के तो ये अपने आप गलत हो जाएगा। भाई इसको सही मैं मानता हूँ तो ये अपने आप गलत हो जाएगा। तो हम कौन सा ऑप्शन राइट कर सकते हैं, आइदर और वाला। तो वो कौन सा ऑप्शन था, ऑप्शन 1। भाई जब या तो फर्स्ट सही हो या फिर सेकंड सही हो तब हमें कौन सा ऑप्शन चूज करना है, ऑप्शन 1। तो जब भी इस तरह की कोई कंडीशन बने आपको ऑप्शन जो कंक्लूजन दिए गए हैं उनमें सेम वैल्यूज़ हों और उनके बीच में एक में तो ग्रेटर देन या फिर स्मॉलर देन और दूसरे में इक्वल्स टू का साइन हो, तब आपको आइदर और की कंडीशन चेक करनी पड़ेगी। तो आपको पहले ये तो चेक करना पड़ेगा कि वो दोनों कंडीशंस ट्रू हो रही हैं या फिर नहीं हो रही हैं। अगर दोनों में से एक ही कंडीशन ट्रू हो रही है दूसरी हो ही नहीं रही है तो सिर्फ वन ऑप्शन होगा, ठीक है, एक ही कंक्लूजन आपका सही होगा। लेकिन ऐसी कंडीशन बन रही है कि फर्स्ट को सही करने पर सेकंड अपने आप गलत हो रही है, या फिर फर्स्ट को अगर गलत माने तो सेकंड अपने आप सही हो रही है, तब उस केस में आइदर और की कंडीशन बनेगी। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं क्या दिया हुआ है, B smaller than C, C equals to D, D smaller than equals to X, X smaller than equals to Y और Y smaller than Z।
और कंक्लूजन क्या दिए हुए हैं देखिए, फर्स्ट है B smaller than X, second है Z स्मॉलर देन और इक्वल टू सी। तो फर्स्ट कंक्लूजन को चेक करते हैं ये सही है या फिर गलत। तो हमें इसको चेक करने के लिए एक्स से बी की तरफ जाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जो ओपन हेड है वो एक्स की तरफ है। तो देखिए एक्स से बी की तरफ हमें चलना है, तो देखते हैं हम पहुंच पाते हैं या नहीं। एक्स से डी की तरफ हम जा सकते हैं या नहीं। तो देखिए ओपन जो हेड है वो एक्स की तरफ है, इस वजह से हम दूसरी तरफ एंट्री ले सकते हैं। डी से हम सी तक भी पहुंच सकते हैं क्योंकि इक्वल मार्क है, दोनों तरफ आ जा सकते हैं, तो डी से हम सी की तरफ भी जा सकते हैं। सी से बी की तरफ जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड सी की तरफ है, तो हम दूसरी तरफ एंट्री ले सकते हैं। तो एक्स से बी तक हम इजीली पहुंच सकते हैं। तो ये जो ऑप्शन होगा वो बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट कंक्लूजन को चेक करते हैं, क्या दिया हुआ है, Z smaller than और इक्वल्स टू सी। तो इसको चेक करने के लिए हम सी से जेड की तरफ चलेंगे। तो सी यहाँ पर है और जेड यहाँ पर, इसके बीच में डी एक्स और वाई है, तो इन दोनों से गुजरते हुए हमें जेड तक पहुंचना है। तो सी डी तक चला जाएगा, बिल्कुल चला जाएगा क्योंकि इक्वल साइन है बीच में, ठीक है। और डी से एक्स तक हम जा सकते हैं, नहीं जा सकते क्योंकि क्लोज नोड यहाँ पर है। तो हम ये कह सकते हैं कि सी से हम जेड तक इजीली नहीं जा सकते, इस वजह से ये जो कंक्लूजन होगा वो गलत होगा। तो थर्टीन के लिए अगर हमें ऑप्शन चूज करना पड़े तो क्या चूज करेंगे हम, फाइव। क्यों? क्योंकि कंक्लूजन फर्स्ट सही है, सेकंड गलत है, सिर्फ ओनली कंक्लूजन फर्स्ट सही है, इस वजह से हम जो ऑप्शन है फाइव उसे मार्क करेंगे। नेक्स्ट स्टेटमेंट की तरफ बढ़ते हैं, क्या दिया हुआ है देखिए, फोर्टीन और फिफ्टीन जो कंक्लूजन है उनके लिए ये स्टेटमेंट्स हैं। तो फर्स्ट जो स्टेटमेंट है वो क्या है, R smaller than O, O smaller than और equals to L, L smaller than और इक्वल्स टू ई। ये फर्स्ट स्टेटमेंट है। सेकंड स्टेटमेंट इसी से जुड़ा हुआ जो फोर्टीन और फिफ्टीन कंक्लूजन के लिए यूज होगा वो क्या है, G equals to E, E greater than और इक्वल्स टू एस। और जो थर्ड स्टेटमेंट है वो क्या है, पी स्मॉलर देन और इक्वल्स टू एस। और कंक्लूजन क्या दिए हुए हैं देखिए, फोर्टीन का फर्स्ट क्या है, आर ग्रेटर देन पी, और सेकंड है पी स्मॉलर देन और इक्वल्स टू ई। फिफ्टीन का जो फर्स्ट कंक्लूजन है वो क्या है, ओ स्मॉलर देन जी, और सेकंड है जी इक्वल्स टू ओ। तो चेक कर लेते हैं फोर्टीन का जो फर्स्ट कंक्लूजन है वो सही है या फिर गलत। तो आर ग्रेटर देन पी यहाँ पर दिया हुआ है कंक्लूजन, हमें इन स्टेटमेंट से ये फाइंड करना है ये सही है या फिर गलत। तो देखते हैं हमें कहाँ से चलेंगे, हम आर से पी की तरफ चलेंगे क्योंकि ओपन हेड आर की तरफ है, तो आर से हमें पी तक चलना है। अब देखिए अलग अलग स्टेटमेंट्स हैं, आर वाली अलग स्टेटमेंट है, बीच में एक अलग स्टेटमेंट है और लास्ट में एक अलग स्टेटमेंट है, तीन स्टेटमेंट्स हैं हमारे पास में और आर से हमें पी तक आना है। तो इस वाली जो स्टेटमेंट में और लास्ट वाली स्टेटमेंट में कोई चीज़ कॉमन नहीं है, इस वजह से हम बीच वाली स्टेटमेंट को भी यूज करेंगे हमारे जो कंक्लूजन है उसे फाइंड करने के लिए कि वो सही है या फिर गलत। तो आर से हमें पी तक चलना है, तो हम पहले कहाँ तक आएंगे, ई तक आएंगे। क्यों? क्योंकि जो बीच वाली स्टेटमेंट है उसमें ई कॉमन है फर्स्ट और सेकंड में, ठीक है, और सेकंड और थर्ड में एस कॉमन है, तो हम एस से होते हुए पी तक पहुंचेंगे। तो देखते हैं हम आर से पी तक पहुँच पाते हैं या फिर नहीं, ठीक है। तो आर से मुझे पी तक जाने के लिए पहले आर से ई तक जाना पड़ेगा, ई से एस पे जाऊंगा, एस से पी पे जाऊंगा। तो देखिए आर से ओ पे मैं जा पाता हूँ या नहीं, देखिए नोड क्लोज है, यहाँ पर नोड क्लोज है, डेट मीन्स मैं दूसरी तरफ नहीं पहुँच सकता। तो इजीली मैं कह सकता हूँ कि मैं आर से पी तक नहीं जा सकता, डेट मीन्स ये जो कंक्लूजन होगा वो गलत होगा। नेक्स्ट कंक्लूजन क्या है, देखिए पी स्मॉलर देन और इक्वल्स टू ई। तो हमें चेक करने के लिए ई से पी तक जाना होगा, ठीक है। तो ई और पी किस स्टेटमेंट्स में है भाई, ई है फर्स्ट और सेकंड में और पी है लास्ट वाले स्टेटमेंट में। तो यहाँ पर हमें ई से अगर हम स्टार्ट करें तो एस से होते हुए हमें पी तक पहुँचना है, तो हमारा सिर्फ टू स्टेटमेंट में काम हो जाएगा। ये जो सेकंड वाली स्टेटमेंट पे है और ये जो थर्ड वाली स्टेटमेंट है, इन दोनों का यूज करते हुए हम ये फाइंड कर लेंगे कि कंक्लूजन ये हमारा सही है या फिर गलत है। तो ई से हमें एस तक आना है और एस से पी तक जाना है, तो देखते हैं हम पहुंच पाते हैं या फिर नहीं। तो ई से हमें एस पे आना है, इजीली हम जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड इस तरफ है तो दूसरी तरफ हम इजीली जा सकते हैं। तो एस तक हम पहुंच चुके हैं, एस से हमें पी तक जाना है, तो यहाँ पर भी हम जा सकते हैं, क्यों? क्योंकि ओपन हेड एस की तरफ है तो दूसरी तरफ हम एंट्री कर सकते हैं। अब देखिए इक्वल साइन भी साथ में है, तो हमें एक और चीज़ है जो चेक करनी पड़ेगी, वो क्या कि ई से लेके पी तक के जितने भी बीच में सिंबल हैं उनमें सभी में इक्वल साइन है कि नहीं। तो देखिए ई से एस के बीच में भी इक्वल साइन है, ठीक है, और एस से पी के बीच में भी इक्वल साइन है। डेट मीन्स ये जो कंक्लूजन होगा वो बिल्कुल सही होगा। तो 14 के लिए हम कौन सा ऑप्शन चुनेंगे, ऑप्शन 3, क्योंकि यहाँ पर जो कंक्लूजन सेकंड है सिर्फ वही सही है, फर्स्ट गलत है। इस वजह से हम जो ऑप्शन मार्क करेंगे वो कौन सा ऑप्शन मार्क करेंगे, थर्ड। अब देखिए 15 के कंक्लूजन्स को देखते हैं, तो यहाँ पर देखिए मैंने पहले भी डिस्कस किया हुआ है कि फर्स्ट और सेकंड कंक्लूजन में दोनों में सेम वैल्यूज हैं, और फर्स्ट वाले में स्मॉलर देन का साइन आ रहा है, या फिर मैंने कहा था कि अगर ग्रेटर देन का भी साइन हो और सेकंड वाले ऑप्शन में इक्वल का साइन हो, तब हम ये चेक करेंगे कि उसमें आइदर और वाली जो पॉसिबिलिटी है वो है या फिर नहीं, या फिर दोनों ही गलत हो सकते हैं, ठीक है। तो हमें पहले तो ये चेक करना है कि दोनों ऑप्शंस अलग-अलग सही हैं या फिर नहीं है। तो हमें जी से ओ तक जाना है, तो ये चेक करते हैं हम कि इजीली हम पहुंच पाते हैं या फिर नहीं। तो जी से ओ तक जाने के लिए हमें ई से गुजरना होगा क्योंकि दोनों स्टेटमेंट में ई कॉमन है। तो देखिए हम जा पाते हैं या फिर नहीं। जी से ई तक हम इजीली पहुंच सकते हैं क्योंकि बीच में इक्वल साइन है। ई से एल तक भी हम जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड ई की तरफ है, हम दूसरी तरफ एंट्री ले सकते हैं। एल से ओ तक भी हम जा सकते हैं क्योंकि ओपन हेड एल की तरफ है, तो हम दूसरी तरफ एंट्री ले सकते हैं। तो हमने ये फाइंड कर लिया कि जी से ओ तक हम इजीली पहुंच सकते हैं, तो ये ऑप्शन सही होगा। अब देखिए इक्वल साइन हर एक सिंबल के बीच में लगा हुआ है, जी से हम अगर ओ तक की बात करें तो हर एक सिंबल के साथ में इक्वल साइन लगा है, डेट मीन्स ये दूसरा भी सही होगा। लेकिन अगर जी बड़ा होगा ओ से तो डेट मीन्स ये अपने आप कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। अगर ये सही हुआ तो ये अपने आप गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर बड़ा है तो इक्वल हो नहीं सकता, और इक्वल है जैसा कि हमने देखा कि पूरे सिंबल्स आए हुए हैं इक्वल्स के, जी से लेके ओ तक, तो इक्वल्स भी एक कंडीशन बन सकती है वहां पर सही होने की। अगर ये इक्वल हुआ तो जाहिर सी बात है फिर जी बड़ा नहीं होगा तो ये गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या कंडीशन बन रही है, either और की कंडीशन बन रही है। तो 15 के लिए हम कौन सा ऑप्शन चुनेंगे? भाई इंस्ट्रक्शन में हमको बोला गया था कि अगर ऑप्शन फर्स्ट सही हो या फिर ऑप्शन सेकंड सही हो तब आपको either और कंडीशन के साथ में जो ऑप्शन सही चुनना है वो कौन सा चुनना है, 1। तो आपको जो ऑप्शन मार्क करना है वो कौन सा मार्क करेंगे आप, 1। नेक्स्ट स्टेटमेंट डिस्कस करते हैं, क्या दिया हुआ है 16 जो है S smaller than or equals to P, P smaller than or equals to A, A equals to R, R greater than E, E smaller than or equals to D। और कंक्लूजन हमें दिए गए हैं, फर्स्ट है ए ग्रेटर देन डी और सेकंड है ए स्मॉलर देन और इक्वल्स टू ई। तो चेक कर लेते हैं फर्स्ट कंक्लूजन सही है या फिर गलत। तो ए से डी की तरफ हमें जाना होगा, क्यों? क्योंकि ए की तरफ ओपन हेड है, इस वजह से हम ए से डी की तरफ चलेंगे। तो देखते हैं हम पहुंच पाते हैं या फिर नहीं। तो ए से डी तक पहुंचने के लिए हमें आर और ई से गुजरना होगा। तो देखते हैं हम पहुंच पाते हैं या फिर नहीं। ए और आर के बीच में इक्वल साइन है, डेट मीन्स हम दोनों तरफ आ जा सकते हैं। तो हम इजीली कह सकते हैं कि ए से आर तक हम पहुंच सकते हैं। अब आर से ई तक हमें जाना है तो हम इजीली जा सकते हैं, क्यों? क्योंकि ओपन हेड आर की तरफ है तो हम दूसरी तरफ बिल्कुल जा सकते हैं। तो ई तक हम पहुंच चुके हैं। अब ई से हम डी तक जा सकते हैं? नहीं जा सकते, क्योंकि यहाँ पर क्लोज नोड है, ठीक है। तो हम ई से डी तक नहीं जा सकते। तो हम ये कहेंगे कि ए से डी तक हम नहीं जा सकते, इस वजह से ये जो कंक्लूजन होगा वो गलत होगा। अब सेकंड कंक्लूजन को चेक कर लेते हैं, क्या दिया हुआ है, S smaller than or equals to E। तो इसको चेक करने के लिए हम ई से एस की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। तो हम देख लेते हैं हम पहुंच पाते हैं या फिर नहीं। तो ई से पहले हम आर तक पहुंचेंगे, आर से ए, फिर पी, फिर एस पे जाएंगे। तो देखते हैं ई से आर तक हम पहुंच पाते हैं या फिर नहीं। तो देखिए ई से आर की तरफ जाने के लिए यहाँ पर पहले क्लोज नोड है, इस तरफ क्लोज नोड है, इस वजह से हम दूसरी तरफ नहीं जा सकते। तो हम ये कहेंगे ये जो कंक्लूजन होगा ये भी गलत होगा। तो 16 के लिए हमें कौन सा ऑप्शन चुनना होगा? भाई जब फर्स्ट कंक्लूजन भी सही नहीं है, सेकंड कंक्लूजन भी सही नहीं होगा, तब हमें कौन सा ऑप्शन चुनना था? फोर्थ ऑप्शन, यही मार्क करना था आंसर के लिए। तो आपके लिए कितना इजी हो गया इनइक्वलिटी के क्वेश्चंस को सोल्व करना। तो मैंने जो मेथड बताया, जो टेक्निक बताई आपको उसकी प्रैक्टिस करनी है और अपनी कैलकुलेशन को बेहतर से बेहतर बनाना है। फ्रेंड्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं coded inequality से। 17 देखिए क्या दिया हुआ है, in which of the following expressions will the expressions D greater than or equals to B as well as C greater than F be definitely true. तो हमसे ये बोला गया है कि कुछ एक्सप्रेशंस हमें दिए गए हैं और हमें ये चेक करना है जो कंक्लूजन है, जो एक्सप्रेशंस हैं कि डी बड़ा है बी से और इक्वल भी है और सी बड़ा है एफ से, ये दोनों किन एक्सप्रेशंस में डेफिनेटली ट्रू मतलब दोनों ही सही होंगे, तो वो एक्सप्रेशन हमें फाइंड करना है। तो कुछ एक्सप्रेशंस हमें दिए गए हैं, अगर इनमें से कोई भी ऐसा नहीं है जिनमें ये दोनों ट्रू हो तो हम नन ऑफ these को मार्क करेंगे। और देखिए इस तरह का कोई क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आ जाता है तो आप ये समझिए कि आपकी किस्मत बहुत अच्छी है, क्योंकि बहुत ईजी क्वेश्चन है, इजीली सोल्व हो जाएगा। देखिए यूजीओ बैंक पीओ एग्जाम में आया हुआ है, पीओ में आया हुआ है, तो क्वेश्चन का स्टेटमेंट भी है, तो इस तरह से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। तो चेक कर लेते हैं हम ये जो दोनों कंक्लूजन है वो किन एक्सप्रेशंस में हमें दोनों ही ट्रू मिलते हैं। तो इस कंक्लूजन को चेक करने के लिए कि ये ट्रू है या फिर नहीं, तो हमें डी से बी की तरफ जाना पड़ेगा। ठीक है, तो पहले फर्स्ट ऑप्शन को चेक करते हैं, तो डी से हम बी तक जा पाते हैं या फिर नहीं। देखिए नोड क्लोज है डी की तरफ, डेट मीन्स हम दूसरी तरफ नहीं जा सकते, तो ये जो कंक्लूजन होगा वो गलत हो जाएगा। ठीक है, अब दूसरे एक्सप्रेशन को चेक करते हैं, इसमें डी से हम बी तक पहुंच पाते हैं या फिर नहीं। तो देखिए डी से सी तक और सी से बी तक हम इजीली पहुंच पाते हैं, क्यों? क्योंकि इक्वल साइन है यहाँ पर और यहाँ पर ओपन नोड सी की तरफ है, तो हम दूसरी तरफ जा सकते हैं। तो डी से हम बी की तरफ इजीली पहुंच रहे हैं। अब देखिए इक्वल साइन है तो हमें ये भी चेक करना है कि डी से बी तक जितने भी सिंबल हैं उनमें इक्वल साइन है कि नहीं। तो देखिए इक्वल साइन भी है, तो ये जो कंक्लूजन है ये तो इसमें सही बैठ रहा है। अब दूसरा भी चेक कर लेते हैं, भाई ये भी सही होना चाहिए। तो सी से हमें एफ तक जाना है, भाई ओपन नोड, ओपन जो हेड है वो सी की तरफ है, तो हम सी से एफ की तरफ चलेंगे। तो देखते हैं हम पहुंच पाते हैं या फिर नहीं। सी से डी तक हम पहुंच जाएंगे क्योंकि बीच में इक्वल साइन है, और डी से एफ तक भी हम पहुंच जाएंगे, क्यों? क्योंकि ओपन हेड डी की तरफ है। तो जो दोनों कंक्लूजन है हमारे, वो सेकंड वाला जो एक्सप्रेशन है उसमें दोनों ही ट्रू हो रहे हैं। तो हम ये कह सकते हैं जो हमारा ऑप्शन होगा, राइट ऑप्शन, वो कौन सा होगा, सेकंड। तो देखा फ्रेंड्स आपने कितना इजीली हमने इस क्वेश्चन को सोल्व कर दिया। देखिए अगर आप वो जो अदर प्रोसेस से चलते हैं, अदर मेथड से चलते हैं, तो काफ़ी टाइम लग जाता है, आपको चेक करना पड़ता है सभी को, और इस मेथड से बिल्कुल आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगा, कोई पेन चलाने की ज़रूरत नहीं है, इजीली आप देख के ये फाइंड आउट कर सकते हैं कि आपका कौन सा जो ऑप्शन है वो सही होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं इसी तरह से। आ, क्या दिया हुआ है 18 question, which of the following symbols should replace the question mark in the given expression in order to make the expression I greater than L as well as M greater than or equals to K definitely true. तो देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन में हमें क्या कहा गया है कि कुछ सिंबल्स हमें दिए गए हैं जिन्हें हमें एक्सप्रेशन में रखना है जहां पर क्वेश्चन मार्क होगा। ठीक है, तो हमें कुछ सिंबल्स दिए जाएंगे, वन बाय वन हमें हर एक सिंबल को चेक करना है और ये निश्चित करना है कि जो कंक्लूजन दिया गया है आई ग्रेटर देन एल और एम ग्रेटर देन और इक्वल्स टू के, ये दोनों ही ट्रू हो जाएं। तो हमें ऐसा सिंबल ढूंढना है जो इन दोनों कंक्लूजन को ट्रू बना दे उस एक्सप्रेशन के हिसाब से।
तो चेक कर लेते हैं। देखिए फर्स्ट जो कंक्लूजन है इसको ट्रू होने के लिए हमें आई से एल तक पहुंचना होगा। क्यों? क्योंकि ओपन हेड आई की तरफ है तो हम आई से एल तक चलेंगे। ठीक है, तो पहले हम ये देखेंगे कि आई से एल तक हम पहुंच पाते हैं या नहीं। तो आई से एल तक पहुंचने के लिए हमें जे और के से होते हुए चलना होगा और लास्ट में हम के से एल तक पहुंचेंगे जहां पर क्वेश्चन मार्क है। तो के से एल तक जाने के लिए हमारे पास यहाँ पर कौन सा सिंबल होना चाहिए भाई, जिसका ओपन नोड के की तरफ हो तभी तो हम दूसरी तरफ जा सकते हैं। तो देखिए हम पहले चेक कर लेते हैं कि सिंबल कौन सा आना चाहिए। तो ये सिंबल यहाँ पर यूज कर सकते हैं, बिल्कुल यूज कर सकते हैं क्योंकि ओपन हेड के की तरफ हो जाएगा। तो ये चांसेस है कि ये जो सिंबल है ये यहाँ पर यूज हो सकता है। इस सिंबल को यूज कर सकते हैं? नहीं कर सकते, क्योंकि जो क्लोज हेड है वो के की तरफ आ जाएगा, हम दूसरी तरफ नहीं जा पाएंगे। तो के से एल तक हम नहीं जा पाएंगे। डेट मीन्स ये तो हम यूज ही नहीं कर सकते। इसको भी यूज नहीं कर सकते, सेम रीजन, क्योंकि जो क्लोज नोड है वो के की तरफ आ जाएगा। और इक्वल साइन है, इसको हम यूज कर सकते हैं क्योंकि दोनों तरफ आ जा सकते हैं इजीली। जो लास्ट ऑप्शन है फिफ्थ ऑप्शन, उसमें भी ये दोनों साइन दिए हुए हैं तो इनको हमने कैंसिल आउट कर दिया, तो ये जो फिफ्थ ऑप्शन है ये भी नहीं होगा। अब देख लेते हैं कि यहाँ पर फर्स्ट और फोर्थ ऑप्शन में से हमारा जो सिंबल है वो कौन सा आएगा। तो आई से जे के एल इस तरह से हमें पहुंचना है। इस सिंबल को अगर हम यूज करते हैं तो देखिए इजीली ये हम आई से एल तक पहुंच जाएंगे। ठीक है, अब हमें सेकंड ऑप्शन भी चेक करना है कि ये भी ट्रू होना चाहिए। ठीक है, तो एम से के तक हमें जाना है। एम से के तक हमें जाने के लिए अगर हम इस ऑप्शन को यूज करें तो देखिए यहाँ पर एल के आने के बाद में भाई एम से एन तक तो आ जाएगा, एन से एल तक भी आ जाएगा क्योंकि ओपन हेड एन की तरफ है। एल तक आने के बाद में अगर के पर हमें जाना है तो अगर ये ऑप्शन हमारे पास है, ये जो सिंबल हमारे पास में है, तो हम एल से के तक नहीं जा सकते। तो ये जो है कंक्लूजन ये गलत हो जाएगा। इस वजह से हमें क्या करना है, फोर्थ ऑप्शन को, फोर्थ जो सिंबल दिया हुआ है हमें उसे यूज करना है। इक्वल साइन लगाने पर देखिए दोनों ही ट्रू हो जाएंगे, हम इजीली आई से एल तक भी पहुंच जाएंगे, इजीली एम से के तक भी पहुंच जाएंगे। और इक्वल साइन होने की वजह से ये जो कंडीशन होगी दोनों ही भाई ग्रेटर देन और इक्वल्स टू, तो वो दोनों भी ट्रू हो जाएगी। तो हमारा जो आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन फोर। यहाँ पर कौन सा सिंबल आएगा, इक्वल्स का सिंबल आएगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको आने वाले एग्जाम्स में इस तरह का क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। I hope friends coded inequality के क्वेश्चंस अब आप काफ़ी इजी तरीके से और कम से कम टाइम में सोल्व कर पाएंगे। और फ्रेंड्स आपका कोई भी डाउट है तो एफबी पर हमारा ग्रुप बना हुआ है TheTubeguru नाम से, आप वहां पर अपना डाउट लिखे, ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर में आपको उसका सोल्यूशन मिल जाएगा। फ्रेंड्स हमारे नए वीडियोज़ के अपडेट पाने के लिए आप यहां पर क्लिक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और WhatsApp पर भी आप नोटिफिकेशन पा सकते हैं। WhatsApp पर नोटिफिकेशन पाने के लिए आप क्या करें, nine four six five six five one six पर ज्वाइन में लिखकर सेंड कर दें।